वो टॉपिक है वो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है विकाउस लेंग्वेस हमें बहुत सारी चीज़ सिखाती है जैसे साइंस आपको बहुत सारे चीज़ सिखाते हैं मतलब ब्रमांड के बारे में या फिर बहुत सारे चीज़ों के बारे में आपको साइंस से सीखने के लिए मिलत और टॉपिक का नाम है आप लोग अच्छी तरह से जान रहें देख रहे होंगे me and the ecology bit ये कोई एक टॉपिक इसके अधार पर आपको नहीं परना इस टॉपिक को कि ये एक टॉपिक है हमारे चैप्टर नमर टू में है इससे question आएगा तो इसे हम लोग को परना नहीं इस टॉ कर दिए ओके ताकि आपको इसी तरह के धेर सारे हैना चैप्टर के वीडियो आपको मिलने वाला हर एक that means subject के वीडियो आपको मिलने वाला है तो फड़ा फट अधिक जो फरस्ट टाइम इस चैनल पर आया जो स्टूनेंट तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और जो प लॉजी बीटि यहां पर देखिए बेसिकली मी जो है आई का अब्जेक्ट यूज किया गया है मी तो पहले जवाने की इंगलीस की बात किजिएगा तो ओल्ड इंगलीस वराही अट पड़ा चट पड़ा था तो यहां पर धियान दीजिएगा कि मी मना क्या हो गया मैं मी का चर्चा करें लेखक लेखक एजटीव अपने आपको मानते हैं मी और परियावरन के यहां पर बारे में यह क्या करने वाले चर्चा करने वाले हैं वन आप दा बेस्ट चैप्टर इन दिस बुक इस पूरे बुक में सबसे बेस्ट चैप्टर अधी अकॉर्डिंग टू मी अधी मेरे अनुसार माना जाए ऐसे के रूप में तो वो कौन है मी एंड़ एकॉलोजी बीट इससे आपको नॉलेज मिलने वाला है इससे आपको क्या बहुत सारे चीज़ सीखने के लिए मिलने वाला है यह चैप्टर आप लिए बहुत ही क्या है लाजवाब है तो सो जिसको जो चीज पता नहीं रहता है तो वो उसके बारे में अधुरा ग्यान लेके फिर बाद में क्या करता है पच्ताता है यह काबत भी है आधा ग्यान लेना और आधा ग्यान देना आनि हाफ नॉलेज हैना लिटल नॉलेज मतलब आपके पास कम नॉलेज है तो वो चल सक के लिए क्या मिलेगा कि कैसे हम पर्यावन का क्या करें बचाव करें तो चलिए गाईस एक बार फड़ा फड़ सारे स्टुएंट क्या कि जे वीडियो को सेर कर दिजिए हैना जितने भी स्टुएंट है और यहां पर बहुत सारे स्टुएंट लिख रहे हैं कि सर पीडियेफ इंगलिस का नहीं मिलेगा तो बिल्कुल मिलेगा नोट्स के साथ मिलेगा लेकिन उसके साथ आप लोग को एक काम करना जो बिल्कुल नहीं भूलना है और वो क्या काम करना आप अच्छी तरह से जान रहे हैं कि टार्गेट बोर्ट के दौर्ट टॉपर बैच चलाया जा र कितने 999 में all subject प्रॉपर वेच कितना 2000 है ना 24 हम लोग देने वाले हैं कितने 999 में और इससे सस्ता ये सस्ता नहीं ये बोलने में भी मुझे सरम लगता है कि आप लोग सुचिएगा कि मतलब कि सब्जी हुजी है कि भाव मुला हो रहा है क्योंकि कि रिजन क्या कि स्तिती ऐसा बना दिया है लंसम आदमी आके कि मतलब बोलना पड़ता है ब्राइस बातको बोलने में बस इतने समझ लीए गुरु दक्शना के रूप में प्यारे बच्चों है ना किसके रूप में गुरु दक्षना के रूप में आपसे 999 लिया जाएगा और 999 में आपको टॉपर बैच जो है 2024 को जोईन करवाया जाएगा जिसमें आपको सारे सब्जेक्ट के क्या टॉपर नोट्स मिलने वाला इसी 999 में और इसके अलावा देखिए प्यारे बच्चों ये चीज़ दिमाग में रखना है कि हम लोग ये भी पैसा नहीं लेते हैं अधि हम लोग के पास इतने इतने सारे क्या डैट मिस वर्कर हैं स्टाप हैं काम कर रहे हैं सारा बेवस्ता देखते हैं बिजली है बहुत सारा चीज़ है जो कि हम लोग effort नहीं कर पाएंगे जब तक आप लोग support नहीं कीजिए गरीगा है तो ये चीज़ दिमाग में रखिएगा ये 999 बैच आप लोग बिल्कुल भी मिस ना करें इसके साथ आप लोग का चल्दा है 1099 में English spoken का पूरे एक साल के लिए कितने साल के लिए पूरे एक साल के लिए मात्र 1099 में आपको इंगलिस एकदम बिल्कुल जीरो से बोलने के लिए सिखाया जाएगा सभी क्लास का आपको एकदम प्रोपर रूप से सारा चीज नोट्स मिलेगा सारा चीज आपका कड़ा ज नहीं है जो हम परचार करेंगे यह आप लोग के लिए ही है ना चलिए तो अब हम टॉपिक को स्टार्ट करते हैं टॉपिक बहुत ही इलसांदार और जबरदस्त है और दिखें यहां पे कुछ इमेजिद्ज के माधियम से मैं आपको इस चैप्टर को क्या करूँगा एक स्प्लेन करूँगा एक भी लाइन आपके छूटने वाले नहीं है लाइन भावा यहाप नहीं परारा आप लेकिन एक भी लाइन नहीं छूटने वाला है I promise you okay और पूरे यूट्यूब पर इस तरह से इस chapter को कोई design नहीं किया है है ना that means किसके अलावा target board के अलावा तो चलिए अब हम लोग समझते हैं और एक-एक चीजों को देखते हैं तो देखिए यहाँ पे जो है me and the ecology beat के लेखक है जिसका नाम है John Legzoo क्या नाम है? John Legzoo अब देखिए यह John Legzoo आपको सुनके थोड़ा आजीव लग रहा हूँ John Legzoo कहीं इसमें दो-दो नाम तो नहीं है तो यह बववा that means foreign country के नाम है दूसरे देश के नाम है तो सुभावी कहा कि वो नाम सुनके हम लोग को थोड़ा विचित्र लगेगा अजीब लगेगा तो इस लिए इन चीजों को दिमाग में नहीं रखना है My Dear Student उन चीजों को बिलकूल भी दिमाग में नहीं रखना है तो आईए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और एक एक चीजों को क्या करते हैं समझते हैं बहुत बहुत बहतरी सारे स्ट्रेंट अगदम बिल्कुल सही धंग से समझ पार है मेरी बातों को चलिए तो अधिस समझ पा रहे हैं तो थोड़ा सा हम इसमें अप लोग का कॉमेंट बॉक्स खोल लें ताकि मेरे लिए असानी होगा क्योंकि डेक्स टॉप पे देखना थोड डिफिकल्ट हो रहा है मेरे लिए चलिए तो जम के एक बार सारे स्ट्रेंट सेर कर दिजिए जितने भी स्ट्रेंट है फड़ा परते जी में वीडियो को और उसके बाद स्टार्ट करते हैं बहतरीन चीज़ झाल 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 excuse me 처ly should be Sapi skulle करते समाझते हैं यह जो शapatर्क का साइकील डेखना रहीर तो यहाँ पर खुछ आपको दिखाजी यह तर दिखा च्टा सर न यूज पेपर क्या दिका नीच dlipper दिखा के बारे हैं ना है लेखा कि यहां पे यहां पर जान लेख्जू है लेकिन अपने आपको परेंट कर रहा है जीना उसका नाम फुछा जाएगा दुछा लॉट के दिमाग में लगे रखे किन फूल pro das ंब हो समझते हैं एक चीजों को लस के टाइम में डिस्टर्फ करता है अचा कोई बात हैं मोबाइल को अफ कर दीए ठीक है अब धियान दीजिए तो जॉन लेक्ट जो क्या है हमारे लेखक है और अपने आपको ये किसके रुप्पे पर जंट कर रहे हैं जीम नाम का एक लरका है जो कि क्या बेचने का काम करता है और ये क्या है एसे है और में रेकलोजी परियास कर रहे है ना उनके बारे में बताने का ये क्या कर रहा है सारा चीज कर रहा है काम कर रहा है तो चलिए तो समझ लिजिए ये जीम है जीम पेपर बेचता है बेचरा पेपर बेचने का काम करता है इनके पिता जी भी कौन सा काम कर रहे थे पेपर बेचने का ही और ज कि पेपर बेचता और पेपर बेचने के साथ साथ पर्यावरन के बारे में स्लोगन भी देते हैं, पर्यावरन के बारे में उपदेश भी देते हैं, लोकों को जागरुक भी करते हैं, कि हमें पर्यावरन का कैसे क्या करना चाहिए, वचाव करना चाहिए, कैसे इनका पालन करन कौन जीम किसके माधियम से जीम तो सबसे पहला क्या जाने की अच्छा यह एक यह से है यह दो चीज के लिए रोग गया इसमें मुख एकर करकर के रूप में हीरो के रूप में कोन है तो जीम है जीम को नहीं राइटर ही अपने आपको यहां पर परजेंट करते हैं वही जीम ह कुम करता है पेपार रूट चुना क्या किया पेपर रूट चुना है क्या चीज के लिए AWS साथ-साथ पेपर भी बेचेंगे और साथ ही साथ modular बारे में जानकारी भी देदेंगे यह है आपके पास से खतर्नाक di एक बहुत ही यहां रंगी जब चुनाव आते हैं या कोई फिल्म वगएरा सब देखते होंगे जैसे साइमन कमिसन वापस जाओ वापस जाओ या फिर कहीं पर देखते होंगे कि देश भक्ती है और किसी का क्या क्या जा रहा है विरोध क्या जा रहा है तो उसके परती एक नारे लिखे जाते हैं है ना लिखे देते हैं स्लोगन को आना जैसे कि अपना स्लोगन अपडलो चाहे कहीं से तॉपर हो गा यहीं से । यह क्या स्लोगन है तो उसी तरह से इस चैपर में टीन स्लोगन दिया गह添 narrative three slo games in this chapter first slogans he or is safe water then second then second sloans and a save earth and third slogan save three and save life hang is not here safe life only here safe tree इसे हिंदी हम लोग समझते हैं कि इसमें तीन स्लोगन दिये गया है पहला कि पानी को हमें बचाना है और दूसरा चीज हमें पिर्धिमी को बचाना और तीसरा चीज हमें पेर पौधे को क्या करना है बचाना है और यहाँ पर देखे कितने अच्छे ढंग से, सांदार ढंग से हम यहाँ पर लगाए हैं, क्योंकि जल ही जीवन है, जल के भी ना कुछ नहीं है, अभी देखे ना गर्मी के मोसम है, तो बहुत सारे एडिया का वो हाल हो चुका है, जितना बोला जाए उतना क्या है, कम है पा प्रात्मिकता हमें देनी चाहिए, इसमें कि हमें पेरों को क्या करना चाहिए, बचाना चाहिए, आप देखे यह व्यक्ति क्या करने, बचाने का परियास कर रहे हैं, कम से कम मैं तो आपको जरूर सला दूँगा कि साल में कम से कम एक पेर जरूर लगाईए, है ना, परियास किजिए, और फेर सिर्फ लगाने से नहीं होता है, बलकि उसे अच्छे ढंक से उसका देख रेक भी करना जरूरी है, जन्म देने वाले से जैदा उसे बचाने वाले का क्या होता है, नाम ह होता है, तो ये तमाम चीज, ये सारा चीज, जितने चीज आप यहाँ पर क्या करने, देख रहें है, ये सलोगन दिया गया है, किसके द्वारा, जॉन लैक्जु के द्वारा दिया गया है, इस चेप्टर में, देखिए, अधी आप अपने परियावरन को अधी सुरक्षित नहीं रख पाते हैं ना तो फिर समझ लीजे कि आपके लिए बहुत ये डेंजर का बात है लेकिन कोई इसका ध्यान नहीं देता है इसलिए नहीं ध्यान देता है उसको लगता है रहे यार मेरे करने से क्या होगा एक मैं कर लूँगा तो क्या सारा चीज ठीक हो जाएगा तो ये वो सोचते हैं कि एक मेरे करने से क्या होगा तो भाई आपके करने से बहुत कुछ हो सकता है आप सुरुवात तो किजी है ना आप पानी बचाने की चकर में आप 10 बाल्टी से नहाते हैं हम तो नहीं नहाते हैं जो हकीकत बात है ना एक पहला बाल्टीन भरते हैं तो सब्सक्राइब रजा है और पिर्थीमी को भी बचाना चाहिए और पर अचाहिए तो चलिए यहां तक आप लोग को कहानी समझ में आया थे यहां तक हम लाइन पढ़ा सकते थे इसमें को द करने था प्रते ने कि समझते हैं इस टॉपिक को फिर उसमें आगे बढ़ते फिर उसको हम क्या करते समझाते फिर वही पुराना वला मेथड हमें comments करके बताईए कि आपको समझ में आ रहा है क्या यह method आपको पसंद है अधी आप बोलिएगा कि यह method हमें पसंद नहीं है तो फिर मैं वही पुराना वाला method यूच करने वाला हूं चलिए बताईए इंडियाज नमबर वन यूट्यूब चलिए बचाएं इंगलीश का क्लास में इंगलीश में ही बात कर यह अच्छा विकास कमार लिख रहे हैं इंगलीश के कलास में इंगलीश में ही बात किजिए वाओ very nice your advice is very good okay so let's start in English talking and your class complete in English okay मजा आएगा आपके कहने से नहीं मैं चलने वाला हूं विकास ठीक है मेरे पास वैसे वैसे भी बच्चे हैं है ना जिसे हमें सब को लेके चलना पड़ता है यह सरपसंद है देखिए English medium में हम इसे बिलकूल अच्छे डंग से डिजाइन कर सकते हैं लेकिन उसका meaning भी समझ माना चाहिए तो इसलिए यहाँ पर बहुत सारे बच्चे हैं और जो यह बात लिख रहे हैं मैं अच्छी तरह से जानता हूं कि आप CVSC board से belong करते होंगे ठीक है और फिर आप किसमें आए बिहार बोर्ड में आए तो इसलिए आप इस तरह की बाते करते हैं तो मेरे लिए दोनों ही बरावर हैं CVSC board हो बिहार बोर्ड हो या फिर दुनिया की कोई भी बोर्ड हो मेरे लिए सब क्या है बरावर है मैं हिंदी कम grammar translation method से ही पढ़ाने का क्या हमेशा because मुझे पता है कि वो वो जो रमायन कहान ही है परना मतलब स्टार्ट कर देंगे जैसे कि हम लोग के बगल में रमायन के पार्ट होते हैं संस्कृत में होते हैं है ना तो उसमें बोलते हैं मंगल भवनाया मंगल हारी दर्वव दसरत ऐसे करके बोलते हैं और फिर संस मेरे लिए सब बड़ावर है जो इंग्लिस मेडियम के स्टूडेंट होंगे उनके लिए काम कर जाएगे और जो हिंदी मेडियम कोंगे उनके लिए और बात रही कि नॉलेज के साथ साथ अदी आपका प्रॉब्लम ना बना तब आप मुझे कह सकते हैं जब हम कोष्चन की बात करेंगे जब हम आपके सामने क्वैस्टन लाएंगे जब आपका सॉल्व नहीं होगा तो तब आप विकास दी इस बात को बोल सकते हैं आदी आपको इतना ही अच् भर यह थीख थीख छीख थीख चलिए विर्ट आप मेरी बातों को समझ पा रहे हैं तो नेक्स्स लाइट की और बढ़ते और देखें खतरनाक स्वाय लगा गया है और ये स्लीट देख क्या आप मनकुस हो गया होगा और ये ये स्वाहिट देखने को बात कुछ खांसर के याद आ रहे होंगे ठीक है कुछ किस के याद आ रहे होंगे खांसर के याद आ रहे होंगे कि खांसर इसी तरह से सलाइड लगा लगा के पढ़ाते हैं तो चलिए खांसर के अनुसार ही हम लोग थोड़ा सब पढ़ लेते हैं अब दिखें यहां पर हम लिखें theme of the chapter क्या है theme of the chapter about author में उतना हम detail में गए नहीं because your book और आपके किताब में about author के बारे में कुछ भी नहीं दिया हुआ कि कब उसका जन्म हुआ और कब उसका मरन हुआ है जो आपके ncrt book में दिया गया उसी से question क्या किया जाते हैं पूछे जाते हैं तो इसलिए हम जो उसी चीज को क्या कर रहे हैं follow कर रहे हैं एक बार सारे student station को like कर दिजिए आप लोग क्या की एक लाइक कर दिजिए ना तेजी में चलिए समझते देखिए इसमें तीन character हैं मुखे रूप से कितने character हैं त्री characters इसमें तीन characters हैं तीन पातर हैं ठीक है उनको समझिएगा अच्छा यहां पर समझते जाएगा हम सब जीज को समझाएंगे बिलकुल ही बड़े ही असान बहासा में सबसे पहला दी एक नमर में बात करें तो यह है याद रखेगा यह साइद दिखराओगा या ने दिखराओगा हम प्रेड में ही ले लेते हैं यह यहाँ पर आपको एक नमर में दिख रहा होगा सबसे पहले इनको देखिए है ना इसका नाम है Mr. William क्या नाम है Mr. William ठीक है? और इसका नाम है Miss Greenie क्या है? Miss Greenie ठीक है? और इसका नाम है Johnson इसका नाम क्या है? Johnson ठीक है? J-O-H-N J-O-H-N-S-O-N क्या है? Johnson ठीक है? अच्छा यह बिचरा यह कुतवा है यह कुची है यह कुतवा है ठीक है? कुतवा है देख लिजिए यह क्या है? कुतवा है बड़ा ही प्यारा सा है और ये जो देखने बड़ा ही सुन्दर है, सुसील है, सजन है, लगने से, दिखने से ही लग रही है, कि भारतिय नारी है, कौन नारी है, भारतिय नारी है, ठीक है, कौन सी नारी है, भारतिय नारी है, सब पे भारी, चलिए, अब यहाँ पर हम लोग समझते हैं, तो जीम जो ह जिनको ये घर पे जाकर क्या देते हैं पेपर देते हैं पेपर को डिष्टिब्यूट करते हैं बेचते हैं साराची है ना तो यहाँ पर यह कौन है Mr. William तो याद रखिएगा Saturday और Sunday जिनको पेपर देते हैं उसके यहाँ जाते हैं मनी कोलेक्ट करने के लिए पैसा मतलब जिसको जिसको हम पेपर देना है तो Saturday और Sunday वह जाते हैं उसके यहाँ उससे पैसे भी मांगते हैं और पैसे मांगने के साथ free of cost क्या बोला जा रहा है free of cost free of cost का मदद होता है बिना किसी मुल्य के सुन लेजिए I repeat again is the meaning of free of cost क मुल्य के यह जिम छो है लोगों को हैना इन तीनों को बिलकुल किस के बारेमें एक लॉजी के बारे में पर्यावरान के बारे में बताते हैं बिना किसी मुल्य के बिना किसी पैसे लिए कि अ अगधार हिन है वो दूगो पढ़ने के लिए गधार नहीं आता है यह दिजिए तो क्या है फ्री आपकोस्ट यह किसके बारे में उद्धे से दे रहें इकलोजी के बारे में तो सबसे पहले जीम जाता है किसके पास सबसे सबसे पहले मिलता मिस्टर विलियम के पास यहां पर देखिए यह मिस्टर विलियम है तो जीम याद रखेगा सबसे पहले किसके घर जाते हैं तो जीम सबसे पहले घर जाते हैं मिस्टर विलियम के घर तो जैसा कि आप लोग देखते होंगे कि कुछ आदमी किसी से जदी मिलन बहाना बना जाँ ऐखातों पैसा साथ वो फ़ीबारे में बताएगा और वो बचारा क्या कर रहा था पति जला रहे लिस लिपस लिपसमेस क्या होती तो भिप का पुटल फॉर्म पाड़ा लीब्स तो मिस्टर विलियम कहते हैं कि भूल दो मैं घ़र पे नहीं हूँ लेकिन उतनी दैर में यहाँ पे धुआ हो रहा था क्या हो था था थुआ उस धुआ से उनको किनको जीम को लगा लगता है कि मिस्टर विलियम जो है अपने बारी में हैं उसे हम इंगलिस में backyard का थे क्या करते हैं backyard है न बारी को क्या करते हैं बारी बारी मतलब जाओ आपके घर के पीछे हो तो उतने ही दिर में उधर से धुए का क्या आया आप उसके पर लिए लाच के मारे उसका हालत बढ़ा क्या होजाएगा खराब होजाएगा तो इनका हालत खराब होके जीम को देखके बोला कि अभी आप बहाना बल्द बोले कि आभी घर पे नए हैं आप यहां ही है खेर छोड़िए चलिए मिल तो गए ना कहीं ना कहीं तो यह पैसा मांगने के बज़े से इसे यह सला देने लगते हैं कि आप इस पत्यों को क्यों जला रहे हैं करते हैं मैंनी और मतलब खाद होते हैं और कमपोष्ट का मतलब भी खाद होते हैं और वैसे खाद होते हैं जिसे हम लोग जैविक खाद करते हैं जैविक खाद क्या होता है कि आपके घर में जो कूरे कच्रे हैं या फिर मौन के लिए कि गाय के द्वारा या भैस के द्वारा और जो भी मलमूत रह mesma लोगं क्या करते हैं और फिर उसे हम लोग कहां खेतों में उसे हम डालते हैं। और जो पेर पौदे की पतियां उसे भी हम लोग सराग लाके कहां डालते हैं खेतों में क्योंकि वो एक काम करता है यह बराबर मतलब उर्जा का कभी भी नास नहीं होता है तो उन चीज़ों को हम लोग क्या करते हैं अपने खेत में जाके डालते हैं तो उससे उर्वरक छमता क्या होती है बढ़ती है तो यह इसे सलाह देने लगते हैं कौन देट मिन्स जीम सलाह देने लगते मिस्टर विलियम को की डॉंट बर्ण दिस डॉंट वर्ण दीज लिप्स इन पत्यों को मत जलाईए बिकॉस इस बिकॉस इस वेरी इंपॉर्टेंट फोर क्या कॉम पैर कंपोस्ट फोर क्या फिल्स मतलब क्या मैदान के लिए नहीं खेत डलाना चाहिए इसे हम लोगग खेत में क्या करेंगे यूज करेंगे तुससे खाद होगा खाद होगा तो अच्छे फसले होंगे तो इसे रहा नहीं जाता है यह उसको कहता है कि I mean तुम्हारा कहने का मतलब यह हुआ कि मैं इसे इखटा करूं और जो है इसससे मैं नोज फ निकलेगा दुरगंद निकलेगा जिससे न्वाइज पोल्यूसन नहीं बलकि क्या नोस पोल्यूसन बढ़ जाएगा है यह काम तुम ही जाके करो अपने घर पे मुझे बिल्कुल भी नहीं करना है ठीक है तुम अपने काम से काम रखो मतलब रखो तुम हमको ज्यादा एडव है यह चीज़ हो गया तो बेचरा को यहां पर पैसा भी नहीं मिला और कुछ अना मतलब सीखने के लिए ही मिल गया उल्टे कि दूसरे के काम में हमें मतलब टांग नहीं आराना चाहिए तो फिर बेचरा तपर भी जीम हारा नहीं क्योंकि यह तो इको फ्रेंडली वहा है त सब्सक्राइब क्या है क्योंकि क्योंकि तो नी डिए पर्सन ऐसे होते हैं कुछ परसन यसे होते हैं जिसे अपना एज बिलकुल भी बताच रहा के अच्छा नहीं लगता है कि हमको कम दिखा के बोले तो बड़ा अच्छा है तो इस लर्की में वही गून है यह लर्की क्या करती है समझिएगा वह इसे जनरली सब के साथ ऐसा होता है हना अधी मौनक चलिए उसे जाकर यह आंटी थोड़ा साइड दीजिएगा हना मतलब जो थोड़ा भी हाल फिलाले स साथी हुआ ऐसे घूम के देखा है हम तुमको अंटी नजरान है है हम तुमको अंटी लगते हैं तो यह क्या है कि यह अपने आपको मिस कहलवाती है मिसेज नहीं अधी मिस का मतलब हो गया कुमारी और मिसेज का मतलब हो गया साधी सुदा और गलती से भी अधी जीम ने इस से कोई सलाह नहीं देते हैं कौन जीम यह डायरेक्ट वहाँ पहुंचते किसके घर मिस्ग्रीनी के घर पे तो मिस्ग्रीनी जो थी क्या कर रही थी कि पेपर और मतलब एल्मुनियम एक पदार्त है उनके बारें समझ लिए जैसे लोहाटीना बाले आपके गाम आते हैं बैचने के लिए लिए जुता चपल लोहाटीना के बदले कुंची दाल मोट लिजिए या फिर प्याज लिजिए तो वह बला है ठीक है ऐल्मुनियम जिसे हम लोग को और अल्मुनियम कैंस को वहां पर जो भी कचरे थे उसे ये क्या कर रहा था जमा करके उसको फेकने के लिए जा रही थे हैं तो उतना फिर में पहुँच गये कौन जीम अब उतना दिर में जैसे जीम पहुचा तो जीम इसे रोखना स्टाट कर दिया कि आप यह क्या कर र रखिए, मंडे को weekly pick up आता है, है ना, वो इसे लेके जाएगा, ताकि इसे फिर इसकुल के लिए क्या क्या जा सके है, यूज, क्योंकि जैसे आप कॉपी बेच देते हैं, है ना, घर में, या फिर किताब किसी को दे देते हैं, लोहाटी ना वाले को, तो वो क्या करते हैं, उस क्या है, क्या करते हैं, क्या करते हैं, आप अधी ऐसा करते हैं, तो समझ लिजिए, है ना, अधी आप ऐसा करते हैं, तो समझ लिजिए, कि मतलब ये गलत बात है, क्योंकि हम इन्हें पुने क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, इसे हम क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकत हैं तो इन्हें ये सलाह देने लगते हैं कौन जीम इसको आ जाता है गुसा लाल बवला हो जाती है क्या हो जाती है लाल बवला मतलब गुसा में पूरे आ जाती है क्या जाती है गुसा में पूरा भर पूरा जाती है कि कोई भी जो डॉक से उसे लेस में बांद के रखना च Michalese बोले तो पट्टा take है लेकिन तुम्हारा जो यह कुत्वा है नकुची है यह जो तुम्हारा यह जो पुतवा है दिखने में फंई लग रहा है यह तुम्हारा कुट्वा है यह कुत्वा जो इधर उधर बोखते रहता है और बोखने के साथ साथ मेरे आंगन में आके मेसिस अप करता है क्या करता है मेसिस अप क्या ये करता है मेसिस क्या करता है मेसिस अप मेसिस अप का मदला होता है गंदा क्या करना गंदा तो ये कहते हैं कि मेरे आंगन में ये आके तुम्हारा जो क से परियावरन नहीं दूसीत होता है और तुम आयो हमें बड़ा सलाह देने के लिए परियावरन के बारे में तुम अपना काम करो ठीक है? अपने काम से काम मतलब रखो मेरे काम में टांग आराने का परियास बिल्कुल भी नहीं करोगे और अधी करोगे तो समझ लेना अंजाम बहुत क्या होगा बुरा होगा तो फिर वो पैसा मांगते तो बोलता जाओ पैसा तुमको नहीं मिलने वाला आज तुमने मेरा क्या क्या है मुड़ खराब कर दिया है तो मतलब इन्हें ये पे चरा और सला दे रहे थे तो उल्टे ये इस पर क्या हो र स ata और दूसरे वक्ती से मिलने के बाद फिर तीसरे वक्ती के पास पहुंच जाता है किसके पास जौंसन के पास और जौंसन जो है बुलाक में काम करते हैं जौंसन के घर से पूस्ट ऑफिश की दूरी एको प्लोक्स यह पूचेगा इतने ब्लोक्स यह तो ब्लोक्स और ये समझ वारा हुआ यह इनसे यह थुरा सा समजाईए हैना यह ब्लोक्स क्या होता है तो यह ब्लोक्स 10 होती है उसे हम लों क्या करते है लुकैँ आपै च्राफ आनके iज method यह कार से दिखिए इसका यह चम चमाती हुई क्या है कार है ठीक है तो यह किसे जाते हैं कार से यह जीम पहुंच जाते जॉंसन के पास तो जॉंसन के पास जैसे जा ही रही होते हैं जा रहे हैं ही होते हैं तो दूर से ही जीम देखता है कि जॉंसन कहां प्या रहा है अपने क कार के पास आ रहा है तो जीम दिमाग में बना लिया ओहो ये कार से जाएगा और पढ़ियावरन को दुसित करेगा फिर उससे हमारा पढ़ियावरन बहुत ही और सुरक्षित हो जाएगा तो जीम क्या करता है कि बहुत तेजी से वहां से निकलता है और इतने तेजी से निकलत है वो उसे सलाह देने लगते हैं Johnson को कि आपको इसकार का यूज नहीं करना चाहिए because your distance only two blocks है ना so आपको यूज नहीं करनी चाहिए आपको on foot चलना चाहिए पैदल ही चलना चाहिए ठीक है अब यहां पर दियान देजिए तो हम क्या बोले हाँ तो जॉनसन को यह भोलने लगए कि पोस्ट आफिस की दूरी जो है पोस्ट आफिस की जो क्या है पोस्ट आफिस की जो दूरी है वह ज्यादा दूर थोड़ी है पोस्ट आफिस की दूरी वह लने कितने two blocks है तो आप कार से क्यों जा रहे है आप तो पैदल भी जा सकते है पैर के माधियम से भी जा सकते है इ से तो वायू पर्दूसन होगा है ना इससे एनरजी का लॉस भी होगा है ना पेट्रॉल की खपत भी होगा आपको कार से नहीं जाना चाहिए तो अब इसको ठोट है किसको गुसा जॉंसन को तो जॉंसन कहते हैं सुनो जीम इधर आओ ठीक है वुलाया इधर बोला कि यहां ख दिखेगा तुम तो उसे मार दिया है वोला कि वो कैसे वोला कि तुम जो डेली पेपर देने के लिए मिस्स ग्रीनी के घर जाते हो तो तुम इसी होके जाते हो और चलते चलते तुमरे पैर से कितने पेर पोदे कुचल के मर गया हना और तुम उसमें एक रास्ता बना दिया आने जाने का तो तुमको नहीं लगता कि पड़ियाबरन का तुमने क्या किया है और तुम हमको बड़ा सलाह देते हो तो तुम समर के दिनों में मोटर वाइक याद रखेगा गर्मी के दिनों में मोटर वाइक और विंटर में स्नो मोवाइल का क्या करते हो यूज करते हो तु कर ल 1977 कि मुझे देने के लिए आयो सला की मदलब एकोलोजी के बारे मिंसे अपना काम करने दो उतनी दिए और तो भारी देखते हैं चेहिता और घर से बाद करते और बात करने के बदिर कहते तुमने मेरा आज office जाने का जो time था उसको क्या किया बरबाद किया अब मैं office नहीं जा पाओंगा तुमरी बजे साज में office नहीं गया जो तुमको पैसा भी आज मिलने वाला नहीं है और वेचरा को पैसा भी नहीं मिलता है लेकिन वो खुश होता है इस बात से Jim कि चलो कम से कम आज तो इसको परियावरन को दूसित करने नहीं दिया है ना आज तो परियावरन को दूसित करने मैंने नहीं दिया ठीक है ये इस बात को बोलते हैं कौन जीम की चलो कम से कम आज तो परियावरन दूसित नहीं होने दिया है उसके बाद फिर वो चल लेते हैं बेचरा घर और वो घर पहुंचते हैं घर पहुंचने के बाद कहीं पैसा भी नहीं मिला और घर जब पहुंचते हैं यह ना यह जीम काम छोटा सा फोटो लगाए है ना यहां पर ठीक है तो घर पहुंचते हैं तो घर में वो देखती है अपनी मां को क्या देखते हैं अपनी मां को और फिर यहां पे एक और यह चीज लगा दिते है लो मेंन यह बोलते हैं वुमन और a woman are more uses less less you know, not human are more uses electric. क्या, electric things, electric things, मतलब इसे हम लिखायां गदे हैं, में यह पे जब अपनी माँ को देखते हैं क्या करते हुए कि electric mixer में ये क्या करें भी इसकी माँ मसाला पीश रही थी तो यहाँ भी जीम को नहीं रहा जा था और यह अपने मम्मी को सchlag देने लगते हैं कि मा vallahi आपको जो इस मसीन का यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि इस से एलेक्ट्रिक का बहुत खपत होता है आपको वही पुराने वाले जो सिला लोड़ी है ता था है न मसाला पीछने वाला रोलर तो उनका यूज करना चाहिए आपको इनका यूज नहीं करना चाहिए और फिर इसकी मम्मी को आता है गुस्सा कि तु तुम मुझे बहुत सला देता और ये भी कोशन पूछेगा कि एलेक्ट्रिक फिंग्स का यूज ज्यादा कौन करती है तो महलाय करती है ठीक है एलेक्ट्रिक फिंग्स मतलब मसीन वाली जो चीजे होती हो जिनका ज्यादा यूज कौन करती है महलाय तो ये कहते हैं कि 27-27 ग के बारे में सोचते नहीं सब कोई इनके favor में तो हैं लेकिन जब बात आता है करने का तो कोई करता नहीं है except मेरे अलावा मेरे अलावा कोई पर्यावरन के बारे में सोचता नहीं है तो ये चीज बात बोलके chapter खत्म हो जाता है और हम लोग कल यहां से आगे बढ़ेंगे सार ही रह जाएगा क्रीज सर्च करके क्रीज सर्च करके चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि इस पर मैं पढ़ाई के अलावा कुमन टॉपिक की आपको कैसे स्मार्ट वर करना है कैसे आपको अपना पढ़ाई मेंटेन करना है कैसे घर में अच्छे रहं से चलना है ताकि क्या आपके मातापिता आपके परती और ज़्यादा विस्वास को दिखाया और भी ज़्यादा आपको माने चाहे है ना तो आप लोग इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा इस पर हम कोमन टॉपिक आपको बताने वाले हैं और डॉंट मिस दिस क्लास है ना कौन सा क्लास मिस करना आपके सबसे बड़ी क्या होगी भूल होगी 199 में एक साल के लिए आप आराम से इस क्लास को जोइन कर सकते हैं और किसी भी तरह का इन्फॉर्मेशन के लिए आप 91-100-190-13 पर क्या कर सकते हैं बात कर सकते हैं और पेमेंट आप 81-14-53-20-21 पर करके क्लास को जोइन कर सकते हैं अधि आप पेफोन नहीं चला रहे हैं तो ठीक है अधि आप पेफोन नहीं चला रहे हैं तो इसलिख देते हैं हम यहाँ अच्छ से इसका एकाउंट नेम क्या आएगा कुंदन कुमार क्या आएगा कुंदन कुमार ठीक है तो इस पे आप पैमेंट कर सकते हैं अधर किसी नमर पर नहीं करना है इस पे इंगलिस के रिगार्डिंग कोई भी तरह का इन्फॉर्मेशन लेना है तो आप आप राम से ले सकते हैं लेकिन आप पैमेंट किस पर करना एक आसी चोड़े तिरिपन बीस एक इस अधिया पे फोन चलाते हैं तो डारेक्ट वहां से क्या कर सकते हैं चलिए तो आप ब बताईये शली नो सर नो सर नो सर चलिए देखे आप खरी दिया या ना खरी दिया हम यह मतलब यह समान नहीं है ठीक है आपको एक दिया गया पैकेज दिया गया एक लाव दिया गया है है उससे फैदा आपको ही है हख और हुआ है अब दिदेगी के माफ़ फुरिबो से रेक्वेश्ट रख रूख से रिक्वेस्टे थोडग किये ठीक है आप लोग से रिक्वेस्ट है आप लोग हो किये प्लीज मत जाए ठीक है चलिए थोड़ा साम आपको बताते हैं ध्यां दीजिए इन दिस लेशन दा नेरेटर एबाउट हो ही एडवाइज एवरीवरी वर्ट दे सुद दू तू प्रोटेक्ट देम करते हैं कि इस लेशन में लेखक हैनलेखक एबाउट हो ही एडवाइ इस चैप्टर में लेखक कैसे एडवाइज देते हैं सलाह देते हैं हरे कोई को है ना कि क्या दे सुद डू टू प्रोटेक्ट मतलब किस चीज के बारे में है ना ये सलाह देते हैं लेखक कि उन्हें प्रोटेक्ट करना चाहिए तो हम आपको नहें बताएं किसके बारे में ecology के बारे में किसके बारे में ecology के बारे में एक और चेक करवा देते हैं the narrator told Mr. William no to burn lives narrator जो Mr. William से लेखा कहते कि इस पतियों को मत जराइए क्योंकि यह हवा और ecology के लिए क्या है खराब है यहाँ पर बेड हो जाएगा आगे थोरा सा और चेक करवा लिजिए है न यह पेपर कलेक्ट करते थे इसके अलावा यहाँ पर देखिए है न जिम्स mother told him that he used up desk by watching television all the time है न तो electricity के कारण है न यह चीज़ है मतलब जो भी चीज़ हम यूज किया है इसा कुछ भी नहीं है यार अराम से कर सकते हम सारा चीज़ आपका करवा देंगे ठीक है आप कलास जोईन कीजिए घर में थोरा जगणा भी करना पड़े जगणा मतलब यह नहीं कि करन का पार मुहाँ पे बोलना है कि हमको इंगलिस स्पिकिंग का कॉर्स जोईन करना है मात्र एक सो निन्यानवे में एक साल पढ़ाया जा रहा है जो कि आपको कहीं पूरे इंडिया में इस तरह का वेवस्ता नहीं मिलने वाला है कि दो दिन मतलब कल तो हम बताए दिते कि क्लास नहीं ले पाएंगे विकाउज हम कहां पटना गए थे और मॉर्निंग में आयते पूरा ठके ठके थे तो इसलिए क्लास नहीं ले पाए थे ठीक है अप्लीकेशन पर चलिए बहुत बढ़िया ठीक है इसलिए क्लास नहीं ले पाएंगे आइडिया रिस्टुरंट ठीक है लिख रहे हैं सर इसमें वर्ड मीनिंग है ना पूछता है या अप प्रीचिंग का मीनिंग क्या होगा उपदेश देना होता है देखिए आप जैसे वर्ड की बात करें तो हम वर्ड का एक अलग से सीरीज ही चला देते है ठीक है कौन-कौन कितने स्टुडेंट रेडी है वोकेबलरी के लिए फड़ा पड़ बोलिए तो तब हम इसमें वोके अब लड़ी के साथ चैप्टर चले लेजी में बताईए यह यह लिख रहे है सर आप से ऐसे ही पढ़ाईएगा यह तरीका बेस्ट है विकास लिख रहे हैं देखिए एक चीज़ को हम पहले भी बताए थे एक स्टुडेंट लिख रहे हैं कि सर मेरे पापा बोले एक ऑनलाइन पढ़ाए नहीं करने के लिए तो आपके पपा को क्या पता ठीक है पापा का दुनिया अलग था आपके पिता जी का दुनिया अलग था अभी दादा कहे हैंगे जादा कहेंगे बेटा कार लेने की क्या जरूरत है दूगो बैल लेलो तो खरीद लो जाके है ना पापा को आप समझाईए पड़िवर्तन ही संसार का क्या है नियम है सर्वाइवल और फिटेस्ट आप लोग जोनते होंगे ना आपको पता होगा कि नहीं होगा इच ठीक है दुनिया में आप तभी टिक सकते हैं जब समय कनुसार आप अपने आपको ढाल लेजिएगा नहीं तो डैनासौर वाली हाल हो जाएगी है ना कि पता चलेगा कि आप बहुत बड़े जीब थे लेकिन इस प्रतिमी पर से गायब हो गया तो समझ यह पड़िवर्तन हो कि यहीं लगता है न और अपने बच्चे को मवाइल से बिगर जाता आप समझ यह सबसे जमसे फिए गटना देखे हैं जूरु के पास नहीं भात वेसे बेचरा में पता लाएने वह उसको क्या आचा बिगरने लिए hayat और और कोई चीज से नहीं बिगरता है बना बीगरने के लिए मोबाइल दम तो इसे इसे घटना देखेए हैं जिनके पास मोबाइल नहीं भी है था पर यू बहुत बड़ा बीगरल है तो वह चीज नहीं है गधा वाली बात मत कीजिए कि मेरे पापा करें आउनलाइन नहीं पढ़ाय करने के लिए मत करो या जरूरी करने का जाए ओफ-लाइन में पैसा धेरी हो गया आपके पपा के पास है ना 4000 दे देंगे किसमें साइंस वाले में अलग-अलग देंगे बहुत जिसको बहुत रुपिया है तो फिर क्या कहना क्या है ना जरूरी है यहां पर सब्सक्राइब कर लिए उसमें बहुत सारा चीज हम आपको बताते हैं कि ऑनलाइन तयारी कैसे किया जाता है जिसको यह लगता है कुंची ने समझ माया ठीक है ऑफ लाइन में जाके देखिएगा इसी चीज़ को समझा दें हम मौन लेंगे जाईएगा इंगलिस वाले टीचर के पास ठीक है यह मेरा विस्वास है जाईए यह ओपन चैलेंज आपको कि आप जाईए ऑफ लाइन में औ तो आपको भविष्य में कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा यह मैं आपसे वादा करता हूं ठीक है इंगलिस इसको मन लेंग्विश्टी का इंगलिस से क्या है को मन भासा है यह दिमाग में आपको रखना है हमेशा चली बहुत अच्छा बहुत अच्छा मिल जाएगा पीडियाप मिल जाएगा ठीक है है प्रिंस वाबु लिखने में लह भी यू सरर हम लोग लोगों का English grammar ययस English grammar grammar तो बबब करना पढ़ेगा मेरा special grammar क्योंकि grammar एक दिन का चीज नहीं है ना इसे हम लोग को proper रुप में क्या करना पढ़ेगा पढ़ना पढ़ेगा तो वहां पर जब आप और अधी आपको यह लगता है तो आप लोग नीचे कोमेंस किझेगा कि ठीकानी बैच लाये तो धिएक है कोई दिकत नहीं और या याद रखे कि grammar is of any language और अदी जीवन में एक बार इंग्लिस व्याकरन पढ़ना है ग्रामर पढ़ना है तो क्रीश सर को चुनिएगा जरूर ठीक है तो अधिक हमारा बात होता है मोटीवेशन वाला नहीं हम फैक्ट बात करते हैं इसमें जितने भी बच्चे जूरे हैं वो सारे अच्छे स्टूडेंट है गुडए स्टूडेंट आप पूछे कैसे गुडए स्टूडेंट से उसका हम रिजन बता देते हैं मॉबाइल तो और फायर रहे तो फलना रहे यह रहे वो रहे उसमें लग जाते हैं लेकिन आप एक अच्छे स्टूडेंट है मैंने पिछले साल जो पढ़ाया था आपके भाई बहन को दीदी को भाया को तो उनका जो मैंने लगन देखा था कि 11 बज़े 12 बज़े तक पर रहा है मॉर्निंग स लगने लगा कि नहीं यार मतलब बच्चे में दम है लोग जूट मुटका यह बात बोलते हैं कि आजकल के बच्चे परते नहीं परते हैं परते नहीं हैं तो फिर बारे-बारे वज़े तक कोन लाइव जुरा हुआ है ना मतलब सौक से जुरल रहेगा तो कि गाना चल रहा है या फिल्म चला या सिरियल की बैटके वो देख रहा है नहीं वह पर रहा है वह महनत कर रहा है तो मुझे लगता है कि आनलाइन पर पढ़ने के लिए वही बच्चे आते हैं जो वाके में वर्क करने वाला रहता है महनती बच्चा आता है नहीं तो हम तो ऑफ-लाइन भी रीगुलर भी नहीं रहता है तो हम क्या करें उससे हमको यह लगता है उसमें मातर 5% यह से बच्चे होते हैं जो की पढ़ने वाले होते हैं बल्कि ये मैंने फिल किया, ये मैंने क्या क्या है, फिल किया है आप लोग में, अब देखिए यह नवी तानोवी लिख रहे हैं। कि सर फ्री क्लास नहीं होता है। क्या नहीं होता है। आच्छा यहां पर हमारे आर्मी सहाब जुर चुके हैं और मैं आर्मी साहब को यहीं से सल्यूट करता हूं है ना और बहुत सारा चीज है जो कि आर्मी साहब से मुझे मापी भी मांगना है ठीक है तो जो भी हो हमारे बेस्ट फ्रेंड है रुपेश जी जो कि अभी बॉर्डर पे हैं एक बार सभी कोई आर्मी साहब के लिए यहां पे आर्टू ब्लॉक्स करके जुरे होंगे है ना तो आप उन्हें एक बार सभी कोई जय हिंद लिखे क्योंकि अभी यह सियाचीन जो है वहाँ पर यह बॉर्डर पर है जहां पर सीम तो काम नहीं करता है लेकिन इंटरनेट के माधियम से अपना आर्मी बाबु वहाँ पर क्या ह है जुरे हैं एक बार सभी कोई उनके लिए क्लैपिंग किजिए और जय हिंद लिखे क्या लिखिए जय हिंद लिखिए ठीक है तो चलिए तो ऑनलाइन आपके लिए बेस्ट है माइडियर स्टूडेंट ठीक है और आप लोग एस पॉकन क्लास जरूर जोईन करें है ना यह आपके लिए बहुत बैतर होगा और जो टॉपर बैच में जोईन नहीं किया है तो टॉपर बैच जरूर जोईन करें क्योंकि 2024 में हम लोग टॉपर बैच देने के लिए फिर से क्या है तैयार है जिस गधाव को जो करना है करने दीजिए ठीक है आपको क्या करना है पढ़न है ठीक है यह रहा है घृ झाल यह बहुत बढ़त भर्या बहुत दर्यां सर ओनलाइन1 बेस्ट है बिक कुमार लिख रहे हैं यिए शलिए पर रिनास ठीक है चलिए यह साहब के लिए जोरदार तालिया होगा सरकल से इंगलिस की क्यास होगी सर येस बिल्कुल कल से इंगलिस की क्लास होगी है लेक्ष मीठीक है तुम इस बैच में कहाया आज आती हो ना तुम को आने के क्या जरूरत है चलिए ठीक है तो आज की class बहुत ही सांदार हुआ है यह last में थोड़ी बात चीज जो fact वाली बात होती है वो होते हैं और मैं motivation वाली बात नहीं करता हूं और motivation वाली बात मैं इसलिए नहीं करता हूं यह सब चीज करने से कुछ नहीं होता वो एक नसा के समान है जितनी जल्दी वो चरहेगा जितनी जल्दी वो चरते हैं उतने जल्दी क्या होते हैं उतर जाते हैं तो इसलिए मेरे डिक्स नरी में motivational नाम का कोई चीज नहीं है अधी आप नहीं पढ़िएगा तो आपके घर का भविष्य से बदलने वाला नहीं है आपका जीवन भी बदलने वाला नहीं है महनत करना पड़ेगा दूसरा कोई विखल्प ही नहीं है ठीक है और smart work तो हम एक नया वीडियो लाने वाले हैं how to smart work ठीक है हम लोगा smart work कैसे कर साइब कर लिजेगा उसी पर सारा चीज़ होगा तो चलिए my dear students आज की class हम लोग यहीं पर क्या करते हैं समाप्त करते हैं ठीक है और मिलते हैं कल है ना फिर है ना किस पर क्रीसर चैनल पर साम में हम लेने वाले हैं how to smart work यह topic बहुत ही important है ठीक है तो चलिए जूरिएगा चल of you my dear students जाहिन जाए भारत